Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. तो आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए से लेके पंद्रह लाख के बीच में है तो आपको कितना टैक्स चुकाना होगा। साथ ही साथ हम कुछ एग्जाम्पल के साथ आपको ये बताएँगे कि आपको नया टैक्स सिस्टम लेने में फ़ायदा है या पुराना टैक्स सिस्टम लेने में फ़ायदा है। यानी कि पाँच लाख से पंद्रह लाख के बीच में अगर आपकी इनकम है और आप ये निर्णय लेने में अभी आपको कन्फ्यूज़न है कि मैं नया टैक्स रेजीम से टैक्स फाइल करूँ या पुराने को कंटिन्यू करूँ, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो आइए बिना समय गंवाए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे जब भी चैनल पर नया वीडियो आए उसकी जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिल जाए। तो देखिए, हम सबसे पहले बात करेंगे फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, यानी कि जब 2023-24 के फाइनेंशियल ईयर के लिए आप अपना जो टैक्स रेजिम नया या पुराना जो भी चुनना चाहते हैं उस पर हम बात करेंगे। और एग्जाम्पल जो भी हम लेंगे वो 60 साल से कम के व्यक्ति का लेंगे और कैटेगरी उस व्यक्ति का लेंगे जो सैलरी पाता है, जो कहीं नौकरी करता है या पेंशन पाता है। ठीक है, अब आइए एग्जाम्पल शुरू करते हैं। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखना है कि ओल्ड टैक्स सिस्टम में 5 लाख तक की अगर आपकी इनकम बनती है तो आपको एक भी रुपये टैक्स नहीं देना होता है। और नए टैक्स सिस्टम में जो 2023-24 में लागू होगा वो जो है उसमें 7 लाख रुपए तक की इनकम पे आपको कोई भी टैक्स नहीं चुकाना होता है। इसलिए जब हम एग्जाम्पल लेंगे तो ओल्ड टैक्स सिस्टम में हम 5 लाख से ऊपर की इनकम का एग्जाम्पल लेंगे और नए टैक्स सिस्टम में 7 लाख से ऊपर की इनकम का एग्जाम्पल लेंगे। तो आइए सबसे पहले ओल्ड टैक्स रेजीम में अगर किसी की इनकम 6 लाख रुपए है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, तो उसके ऊपर कितनी टैक्स लाइबिलिटी आएगी या, या उसको कितना टैक्स देना होगा वो जानते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं इनकम आपकी 6 लाख रुपए है, सैलरी से पचास हज़ार रुपये का स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको मिल जाएगा, यानी अब आपकी इनकम बचेगी साढ़े पाँच लाख। और साढ़े पाँच लाख रुपए पे जो आपका टैक्स बनेगा बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये पे चार परसेंट सरकार जो है सेस लेती है, तो यानी नौ सौ रुपये और बढ़ जाएगा, यानी तेईस हज़ार चार सौ रुपये आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी अगर आपकी इनकम छः लाख है। एक चीज़ क्लियर हो गया। अगले एग्जाम्पल में थोड़ा आपको और क्लियर होगा। अब ओल्ड टैक्स रेजीम में अगर आपकी इनकम सात लाख है हम न्यू टैक्स रेजीम का एग्जाम्पल सात लाख तक नहीं दे रहे हैं क्योंकि आपको पता है सात लाख तक उस पर कोई टैक्स वैसे भी नहीं बनना है। लेकिन अगर आपकी ओल्ड टैक्स रेजीम में आपकी इनकम सात लाख है, यहाँ पे हमने ये माना है कि एट्टी सी में कोई व्यक्ति डेढ़ लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहा है, चाहे एल आई सी में, चाहे पी पी एफ में, चाहे ट्यूशन फीस में, या जिसमें भी टोटल उसका डेढ़ लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है, तब उसकी टैक्स लाइबिलिटी कितनी बनेगी। तो सात लाख रुपए आपकी टोटल इनकम, पचास हज़ार रुपये का आपका स्टैंडर्ड डिडक्शन, डेढ़ लाख रुपए का आपका एट्टी सी में इन्वेस्टमेंट। बाकी इन्वेस्टमेंट हमने नहीं लिए हैं क्योंकि किसी का एट्टी डी में होता है, किसी का होम लोन है, किसी का नहीं है, तमाम। तो ज़्यादा आपको कन्फ्यूज़न ना हो तो सीधे हमने सिर्फ एट्टी सी का डेढ़ लाख लेके ही एग्जाम्पल दिया है। तो डेढ़ लाख रुपए एट्टी सी का और पचास हज़ार रुपये स्टैंडर्ड डिडक्शन के बाद दो लाख रुपए आपका जो है वो माइनस हो जाएगा, यानी सात लाख में से दो लाख माइनस होके पाँच लाख रुपए आपकी टैक्सेबल इनकम बनी। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया है कि ओल्ड टैक्स रेजीम में अगर आपकी इनकम पाँच लाख तक बनती है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। वही एग्जाम्पल यहाँ पे क्लियर आपको हो जाएगा। यानी कि अगर आप एट्टी सी में पूरा पूरा डेढ़ लाख रुपए जमा कर रहे हैं, तमाम एम्प्लॉइयों के पी, पी एफ कटते हैं, एन पी एस के इन्वेस्टमेंट हैं, इंश्योरेंस के प्रीमियम जाते हैं, तो डेढ़ लाख रुपए, इसीलिए मैंने मान लिया है कि डेढ़ लाख रुपए सबका इन्वेस्टमेंट होगा। ठीक है, यानी कि यहाँ पे आपका जीरो टैक्स आएगा। अब शुरू करते हैं न्यू टैक्स रेजीम के कुछ एग्जाम्पल के साथ। साढ़े सात लाख रुपए अगर आपकी न्यू टैक्स रेजीम में इनकम होगी तो उस पर आपका कितना टैक्स बचेगा। देखिए, पचास हज़ार रुपये आपका न्यू टैक्स रेजीम में भी स्टैंडर्ड डिडक्शन के रूप में माइनस हो जाएगा। इनकम बचेगी आपकी टोटल सात लाख रुपए। और जैसा कि आपको बताया गया सेक्शन 87 ए की वजह से सात लाख रुपए पे आपकी कोई भी टैक्स लाइबिलिटी नहीं बनेगी और आपको जीरो टैक्स देना होगा। यानी कि एक बात यहाँ पे क्लियर हो गया, अगर किसी ने नया टैक्स रेजीम चुना है, सैलरी पाता है, पेंशन पाता है, उसकी इनकम साढ़े सात लाख रुपए भी होगी फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में, तो भी उसको एक भी रुपए टैक्स नहीं देना होगा। अब यहाँ से आपको और चीज़ें क्लियर होनी शुरू होंगी क्योंकि ओल्ड टैक्स रेजीम और नए टैक्स रेजीम का एक साथ आपको एग्जाम्पल कंपैरिजन दे देते हैं। अगर आठ लाख की इनकम है, नौ लाख की इनकम है, दस लाख की इनकम है, ग्यारह लाख की इनकम है, बारह लाख की इनकम है और पंद्रह लाख की इनकम है, तो पहले आठ लाख की इनकम पे देखिए, स्क्रीन के लेफ्ट हैंड साइड पे ओल्ड टैक्स रेजीम है और राइट हैंड साइड पे न्यू टैक्स रेजीम है। जल्दी से समझेंगे, अगर ओल्ड टैक्स में आपका आठ लाख इनकम है तो टोटल आपकी टैक्स बनेगी thirty three thousand eight hundred. Condition वही है, डेढ़ लाख रुपए का आपका एट्टी सी का इन्वेस्टमेंट अगर है। और न्यू टैक्स रेजीम में आपका बनेगा इकतीस हज़ार दो सौ रुपये, यानी कि न्यू टैक्स रेजीम में आपको थोड़ा कम टैक्स देना होगा।
अगर आपकी इनकम 9 लाख है तो न्यू टैक्स रेजीम में आपका टैक्स और ओल्ड टैक्स रेजीम में आपका जो टैक्स बनेगा वो इस प्रकार है। ओल्ड में आपका 54,600 बनेगा और न्यू में आपका 41,600 बनेगा, यानी कि न्यू टैक्स रेजीम में आपको कम टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपकी इनकम 10 लाख है तो ओल्ड टैक्स रेजीम में टोटल आपका टैक्स बनेगा 75,400, वहीं न्यू टैक्स रेजीम में आपका टैक्स बनेगा 54,600, यानी यहाँ पे अभी न्यू टैक्स रेजीम में आपको करीब करीब बीस हज़ार इक्कीस हज़ार रुपये के आसपास बचेगा टैक्स में। 11 लाख अगर आपकी इनकम है तो ओल्ड टैक्स रेजीम में 96,200 आपका टैक्स लाइबिलिटी है, वहीं नए टैक्स रेजीम में सिर्फ सत्तर हज़ार रुपये है, यानी यहाँ पे भी छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास आपका कम टैक्स न्यू टैक्स रेजीम में जाएगा। और अगर 12 लाख रुपए आपकी इनकम है तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये ओल्ड टैक्स रेजीम में और eighty five thousand eight hundred rupees नए टैक्स रेजीम में आपका टैक्स लाइबिलिटी होगा। यहाँ पे भी छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास आपको फ़ायदा होगा न्यू टैक्स रेजीम में। और अगर आपकी इनकम 15 लाख है, ओल्ड टैक्स में आपको जो टैक्स देना होगा वो दो लाख दस हज़ार रुपये और नए टैक्स रेजीम में आपको एक लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये, यानी करीब यहाँ पे आपको लगभग लगभग पैंसठ हज़ार रुपये कम टैक्स देना होगा। तो यही माननीय जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन, वो अपने टैक्स के बजट के भाषण में जो उन्होंने टैक्स के बारे में बताया, वो यही बताना चाहती थी कि नए टैक्स रेजीम में आपकी टैक्स की लाइबिलिटी ओवरऑल कम रहेगी। यहाँ पे आप एट्टी डी में इन्वेस्ट करते हैं, ओल्ड टैक्स सिस्टम अगर आपने चुना है, होम लोन है, तमाम चीज़ें हैं, तो उससे आपका कैलकुलेशन थोड़ा चेंज होगा ओल्ड में। हो सकता है कि ओल्ड टैक्स सिस्टम में भी आपको कम देना पड़े, लेकिन आसान बनाने के लिए एग्जाम्पल कि सबको समझ में आ जाए, हमने सिर्फ एट्टी सी का ही डेढ़ लाख का इन्वेस्टमेंट ओल्ड टैक्स रेजीम में लिया है। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक करिए, कुछ मन में और सवाल हो तो पूछिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार।